नमस्कार विद्यार्तियो वार्षिक परिक्चा पेपर 2022-23 कक्चा नवी वी से संस्कृत पेपर रहेगा 75 माक्स का उसके लिए आपको बराबर समय दिया जाएगा 3 गंटेगा तो चलिए स्टुडेंट्स आज के इस वीडियो में हम एक से लेकर तो 23 तक पेपर का संपुर्ण सोलुशन देखने वाले हैं यदि आप चेनल पर पहली बार आये हैं तो चेनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और अपने सभी दोस्तों को शेर कर दीजेगा चलिए स्टुडेंट्स पूरा का पूरा पैपर वार्षिक परिक्चा दोहजार 23 कक्चा नवी सबजेक्ट संस्क्रेट पूरा सोलुशन के साथ हम देखेंगे अपने हाथ में कोप्य और पेन रखेगा और इन प्रिशनों को नोट कर लीजेगा पीडियेप चाहिए तो आप टेलिग्राम को जॉइन करिए हमारे डिस्करप्शन में लिंक है वहाँ पर आपको पीडियेप भी मिल जाएगा चलिए फ्रेंड्स तो कोशन क्रमांक पहले से हम स्टार्ट करेंगे संपूर्ण सोलुशन के साथ यहाँ पर देखेंगे कोशन नमबर पहला उचितु विकल्पम चितु वाह लिकत उचितु विकल्प चुनकर लिखना है बहुब्री समस्ष्य उधारनम अस्ती यहाँ पर चार ओप्सन आपको दिखाए दे रहा है इन चार ओप्सन में से वो ओप्सन बताना है जिसमें बहुब्री समस्ष्य है तो साथियो दीन दानम इसमें तत्पूरु से इसमें अव्यई भावे इसमें कर्मदारा है बचा क्या पितामबर पितामबर में आपका बह वरी समास है अगला कुश्यन यतो चितम इत्यस्च संदी विच्चेद बहुती यतो चितम का संदी विच्चेद क्या होगा तो इसका जो संदी विच्चेद होगा वोगा यताधन उचितम करेक्ट हो जाएगा अगला कुश्यन अदो लिख तेसु व्रद्धी स्वर संदे ररन्चांत ना आए, इसमें तो आपकी दीर्ग है, इसमें गुन है, और इसमें आपकी व्रद्दी है, और इसमें आपकी यन इह एक ही question से 4 पिरकार के question आपको complete करवा रहा हूँ, ठीके, देखьте एक question था लेकिन 4 हमने complete करे, करे की नहीं करे, आपके आँकों के सामने ठीक है आप देख पा रहा है यहां पर लेकिन कुश्चन इसी परकार आप नोट कर ले इनको कि सब्द में ये संदी है इसमें ये है इसमें ये है सब मैंने आपको बताया वीडियो पीछे करकर अगला कुश्चन है अदो लिकिते सू लोट लकारश य रूपमस्ती आगे जो पतल लिके गए हैं उनमें लोट लकार का क्या करना है साथ यो रूप बताना है कौन से सब्द में लोट लकार है तो यहां पर मैं आपको बता देता हूँ लोट लकार आपका इसके ट्रीक चलती है अतू अताम अन्तू तो यहां पर आपका करेक्ट हो जाएगा इसमें आपका लोट लकार है इसमें प्रतम पुरू से दीवचन है तीन कोश्यन और मैंने आपको इसमें बता है अगला कोश्यन तुल्य वस्सला मम जननी इत्यसमीन पदे विशेशी पदमस्ती देखिए इस्टुडेंट्स यहां पर पूँच रहा है कि तुल आपका करेक्ट अंसर इसमें रहेगा नेक्स्ट कोश्यन को देखते हैं अगले कोश्यन में आपको प्रचार्य इत्यसमीन पदे उपसर्ग स्ती प्रचार्य इस पद में आपको उपसर्ग बताना है तो विद्यार्तियों आप लोगों ने उपसर्ग पड़े होंगे तो इन पहले question के और आजदी हम बढ़े तो question number 2 में आपको पूचा गया है कि उचित्व सब्द को चुनकर रिक्तिस्तानों की पूर्ति कीजिए है ना अब उचित्व सब्द आपको कहां से चुनना है ये तो option नहीं दे रहें लेकिन आपको यहाँ पर अपना दिमाग से सही अंसर ब इत्यस्मीन पदे वच्छनमस्ति तो याच तू इसमें लोट लखा रही है तो इसमें आपका एक वच्छन हो जाएगा पहले वाले में आप क्या लिकोगे एक वच्छनम एक वच्छनम पहले वाले में आ जाएगा दूसरा वाला नमस्ते इत्यस्मीन पदे संदी अस्ति न विशेश पदा मस्ती तो यहां पर यह दो सब्दों से एक वाक्षी बन गया इसमें आपको विशेश बताना है तो इसमें विशेश होगा सर्पा यह सर्प यहां सुटा और यहां लिए दो सही हो गया ठीक है अगले कोश्यन क्यों बढ़ते हैं आपश्यन इत्यस्मिन पदे लकार अस्ती तो आपश्यन में आपका जो लकार हो जाएगा वो हो जाएगा लंग लकार बूत काल लंग लकार आपका करेक्ट अंसर इसमें रहेगा अगला कोश्यन कशित किर्शकाह आसित इत्य समीन पदे किर्श कहा विशेश्य पद बताना हैं, खालिस्तान में विशेश्य पद लिखना है, तो किर्श कहा आपका करेक्ट अंसर होगा, अगला कुशन राम लक्षमनों चा गच्चत राम और लक्षमन दोनों जाते हैं असमीन पदे अव्यस्ती तो अव्य क्या है चा आपका खरेक्रेंसर होगा यहाँ पर चा बर दीजिगा अगला कुशन हम देखते हैं प्रिश्ने नंबर तीसरा तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ कौनसा वाक्य सुद्दे कौनसा सुद्दे तत्र अव्यमस्ति बिल्कुल आम यहाँ पर क्या लिखोगे आम जहाँ पर मैं राइट कनिसान लगाओंगा महाँ पर आम लिखेंगे और जहाँ पर मैं कठ लगाओंगा आप अपनेगें तरिविंस नहीं है इसमें कौन साई दिवू बान हता इत्यulations मिन पदे समाश विगरे बाणेन हता अस्ती बिल्कुल आम निर दोस इत्यस मिन पदे निए उपसर्ग अस्ती ना क्योंकि नीर उपसर्ग निए नहीं इसमें गलत है क्योंकि दो मातर आएगी अउकी मातर आएगी इसलिए यहां पर कट लगा दिया ना द्रक्चति इत्यस्मिन पदे दिरस दातु अस्ति तो इसमें भी आपका आम होगा चलिए नेक्स्ट कुशन देखते है प्रिश्ण नमबर चार है आपका युग मेलनम प्रण लोड कर तो वि हाई में आपका लिपड़ा परती है है पातुमस अब यूद्रम में आपका तूमन परतिी इंद दीड़े की अनीद यहां पर आपको क्योड़ा लेना अगला कुश्चन पांचवा यहां पर आपको पर्षय वाच्चि लिखना है तो यह भी देख लीजिएगा पहला कुश्चन हमारे दो दो नमबर में यहाँ पर आपको पर्याइवाची लिखना किसका वनम का तो वनम का आप लिख लो एक तो कानन लिख लो काननम लिख लो और एक लिख लो अरन्य यह दो गए और बहनु का रवी लिख लो और एक लिख लो दिन कर ठीके यह दो जाएंगे और गया दोनों का दो दो बता दिये अगला कुश्चन अब अगले वाले कुश्चन में विलोम बताना है उपकार का क्या हो जाएगा तो यह लिखा है अपका और विले का क्या होगा उद्गम लिख लेंगे आप ठीक है विले का क्या लिख लेंगे उद्गम उद्गम है ना यहाद लगाना है यह हो जाएगा ठीक है उसके बाद में कोशन नमबर साथ मैं आपको प्रिश्ण निर्मान करना है प्रिश्ण निर्मान जैसे कि मैं बता दे केश्याम और लाफ्ट में केश्याम लिखकर यहां पर आपको कोश्यन मार के लगा देना है और यहां पर मौत कानी की जगा लिख देना कानी और पीछे कोश्यन पिताहा पुत्रें से गच्च शी नहीं, गच्च थी, ठीक है? ऐसा ही रहेगा, उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे किसने किससे कहा? पुत्री के ना हैं पाप कर्म करोमी तो ये जो सेंटेंस बोला था ये बोला था देवेश ने देवेश कौन था कुमार था देवेश ने बोला था तो किस से कहा था मलिकाम प्रती मलिका के प्रती कहा था और सिप्ता जल प्रवाहे इस्ताश यंति किम जल के पिरवाहे में तुम ये बालू से क्या बना रहे हो तो ये देवदत ने कहा था उस व्यक्ति से अगला मल्ली काहसे धर्म यात्रह गच्चती इस्म सकीवी सकीवी भर दीजिएगा इसमें और दूसरे वाले में आप मौतकानी लिकोगे और घटनकिरम आप यहां पर जमा सकते हैं ठीके कैसे पहले आपका क्या आएगा तो यहां पर देख लीजिएगा ये तो आपका चौते नमबर पर आ जाएगा पहला वाला और दूसरे नमबर पर आपका ये वाला आ जाएगा और उसके बाद में ये वाल आ जाएगा फिर ये आ जाएगा ठीक है इस परकार से आपका तक्रम कर सकते हो यहां पर और कोशेन किरमांग की आपके किताब वाले हैं और कोशेन नमबर 15 में आपको ये कोशेन यही पढ़ना है यही संसर देना है इस paragraph को पढ़कर उत्तर देना है तीन के ठीके नीचे भी आपको यह से same to same यही करना है question number 19 में आपको इस लोग लिखना है ठीके इस लोग के आपको एक लिखना है और question number 20 में आप लोगों को क्या करना है साथियो एक निबन लिखना है ठीके निबन अपना देश या संस्काद वासा का और 21 में आपको एक आउकास का प्रात्न पत्र लिखना है इस परकार आपका यह पूरा solution हो चुका है पेपर का वीडियो आप कहा है से देख रहे है कमेंट बोक्स में जरूर लिखिएगा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा ताकि आगे भी अपडेट मिल सके धन्यवाद